हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Mohammad Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. बात करेंगे दोस्तों इस वीडियो में हम लोग TGT PGT 2022 के नए विज्ञापन के बारे में और साथ ही साथ बात करेंगे 2021 के अभ्यर्थियों का जिनका समायोजन हो गया है। इन अभ्यर्थियों का एक लंबा इंतज़ार समाप्त हो गया। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक और ज़रूरी सूचना। ऑली बोर्ड लेकर आ गया है UGC नेट 2022 के लिए बिल्कुल फ्री में मॉक टेस्ट। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, जैसे ही आप क्लिक करेंगे आप इस पेज पर आ जाएंगे और यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आपको साइन अप करना है। साइन अप करना बहुत ही आसान है। आप अपने मेल आईडी या मोबाइल नंबर के थ्रू यहाँ पर बड़े ही आसानी से साइन अप कर सकते हैं। उसके बाद कुछ इस तरह से पेज आपको देखने को मिल जाएगा। UGC NET paper one paper two देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पर बिल्कुल फ्री में टेस्ट दे सकते हैं। ऑनलाइन ये टेस्ट होगा, हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों में अवेलेबल है। तो आपके एग्जाम में ये टेस्ट काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाला है। इस ऑनलाइन टेस्ट को आप कहीं से भी दे सकते हैं। आप अपने मोबाइल से या लैपटॉप से भी टेस्ट को दे सकते हैं। आपके जो भी वीक एरियाज़ हैं उसके बारे में आपको जानकारी हो जाएगी, आपका पूरा एनालिसिस आपको देखने को मिल जाएगा। तो फ्री में ये टेस्ट है, ज़रूर दें और इसका फ़ायदा उठाएं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं TGT PGT 2021 की। 219 अभ्यर्थियों का समायोजन का कार्य पूरा हो गया। समायोजन को लेकर ये अभ्यर्थी काफ़ी दिनों से संघर्ष कर रहे थे। इसके पहले भी समायोजन कुछ छात्रों का हुआ था, लेकिन इन अभ्यर्थियों का छूट गया था। फाइनली 219 और अभ्यर्थियों का समायोजन हो गया है और चयन बोर्ड ने जारी कर दी है अशासकीय विद्यालयों में समायोजन की सूची। तो अब इन अभ्यर्थियों की ज्वाइनिंग हो जाएगी। ये ऐसे अभ्यर्थी थे जिनका चयन तो हो गया था, जिनका सिलेक्शन तो हो गया था, लेकिन इन्हें नियुक्ति नहीं मिल पाई थी। 2016 के अभ्यर्थी थे, 2021 के अभ्यर्थी थे टीजीटी और पीजीटी के। किन्हीं कारणों से इनका समायोजन नहीं हो पाया था। इनके विद्यालयों में रिक्त पद नहीं थे, लेकिन फाइनली इनका समायोजन हो गया। वेबसाइट पर अभ्यर्थियों की लिस्ट जारी कर दी गई है, संस्था का आवंटन हो गया है और अब ये फाइनली अभ्यर्थी जाएंगे और अपने विद्यालय में ज्वाइनिंग करेंगे। यहाँ पर यह भी चेतावनी दी गई है चयन बोर्ड के उप सचिव श्री नवल किशोर जी के द्वारा कि तदर्थ शिक्षकों के स्थान पर भेजे गए चयनित अभ्यर्थियों को कार्यभार ग्रहण ग्रहण न करा के उनके समायोजन का प्रस्ताव प्रेषित किया जाना सर्वोच्च न्यायालय के आदेश के विपरीत है। अगर तथ्यों को छुपाया गया तो इसके जिम्मेदार DIOS होंगे और उनके विरुद्ध अनुशासनात्मक कार्रवाई के लिए शासन को संतुति भेजी जाएगी। तो कहा गया है कि यदि कोई DIOS किसी चयनित अभ्यर्थी के समायोजन में कोई समस्या उत्पन्न करता है या फिर जहां पर तदर्थ शिक्षक पहले से कार्यरत हैं वहां पर फिर कहा जाता है चयनित अभ्यर्थियों को कि यहां पर सीट ही नहीं खाली है, तो फिर यहां पर DIOS ओएस के खिलाफ कार्रवाई होगी। तो यहाँ पर दोस्तों TGT PGT की जो पुरानी भर्तियाँ हैं सोलह इक्कीस वाली वो कंप्लीट हो रही हैं और अब मांग शुरू हो गई है नई भर्ती की। दोस्तों चयन बोर्ड द्वारा लगातार कहा गया है कि जब तक समायोजन का कार्य पूरा नहीं होगा तब तक नई भर्ती नहीं निकलेगी। तो समायोजन का कार्य पूरा हो गया है और कुछ अभ्यर्थी अभी बच गए हैं, लगभग दस छात्रों का यहाँ पर डेटा आया है और इनका भी समायोजन जल्द करा दिया जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि अभ्यर्थियों ने मांग की है कि नए भर्ती का विज्ञापन जल्द से जल्द निकाला जाए। टीजीटी और पीजीटी के चयनित अभ्यर्थियों को समायोजित किए जाने के बाद प्रतियोगी छात्रों ने मांग की है कि अब टीजीटी और पीजीटी के 5000 से अधिक पदों पर नई भर्ती का विज्ञापन तुरंत जारी कर दिया जाए। इसका अधियाचन भी प्राप्त हो गया है। TGT PGT के लगभग बावन सौ पदों का अधियाचन चयन बोर्ड को प्राप्त हो चुका है। प्रतियोगी छात्र मोर्चा के अध्यक्ष विकी खान का कहना है कि चयन बोर्ड को काफ़ी पहले ही 5000 के रिक्त पदों का अधियाचन मिल चुका है। चयन बोर्ड अगर अपना पोर्टल 10 से 15 दिनों के लिए और खोल देता है तो रिक्त पदों की संख्या बढ़ जाएगी और ऐसे में अभ्यर्थियों के लिए चयन के अवसर भी बढ़ जाएंगे। नई भर्ती पर वार्ता के लिए चयन बोर्ड के अध्यक्ष से मिलने के लिए समय मांगा गया है विकी खान के द्वारा और मई के तीसरे सप्ताह में मुलाकात होगी विकी खान की माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के अध्यक्ष साहब से। तो सारी चीज़ें बिल्कुल डिटेल में तब क्लियर हो जाएंगी। अभ्यर्थियों की मांग है कि सत्ताईस हज़ार पदों पर TGT PGT का विज्ञापन निकाला जाए, पोर्टल खोलकर फिर से अधियाचन लिए जाएँ और ऐसे तदर्थ शिक्षक जो परीक्षा पास नहीं कर पाए थे 2021 वाला, उनका समायोजन रद्द किया जाए और उनके जगह पर नई भर्ती निकाली जाए, नए पदों को निकाला जाए। देखना होगा क्या होता है, इसमें पदों की संख्या बढ़ती है या नहीं, लेकिन जितने पदों का अधियाचन प्राप्त हो गया है उतने पदों पर तो भर्ती आनी बिल्कुल तय है। लगभग पाँच हज़ार पद हैं TGT PGT के, दो हज़ार पद हैं प्रधानाचार्य के। इस बार प्रधानाचार्य की भी भर्ती आएगी। दो हज़ार तेरह के बाद प्रधानाचार्य की कोई नई भर्ती नहीं आ पाई है। इसी के साथ साथ दोस्तों इस बार टीजीटी और पीजीटी में कंप्यूटर के भी पदों की भर्ती होगी, ये बिल्कुल तय हो गया है। तो दोस्तों पदों की संख्या अब बढ़ जाएगी क्योंकि कंप्यूटर शिक्षकों के भी रिक्त पदों का ब्यौरा मांग लिया गया है। इससे पहले कंप्यूटर पदों की भर्ती नहीं आ रही थी, LT Grade में जरूर कंप्यूटर शिक्षकों की भर्ती हो रही थी, लेकिन टीजीटी और पीजीटी में कंप्यूटर विषय के शिक्षकों की भर्ती नहीं हो रही थी। हालांकि यहाँ पर कंप्यूटर विषय पढ़ाया जा रहा था। तो काफ़ी समय से ये मांग हो रही थी। दो हज़ार इक्कीस वाली भर्ती में भी बहुत सारा आंदोलन हुआ, अभ्यर्थियों ने मांग की कंप्यूटर विषय की भी भर्ती निकाली जाए। कैसे भारत डिजिटाइज होगा, कैसे डिजिटल इंडिया बनेगा बिना कंप्यूटर शिक्षकों के। तो फाइनली इस बार कंप्यूटर शिक्षकों की भी भर्ती होने जा रही है। इसके लिए जिन्होंने बीटेक किया है कंप्यूटर साइंस फील्ड से या बीएससी आपका है और फिर बीएड है तो आप टीजीटी के लिए आवेदन कर सकते हैं और पीजीटी के लिए आपका पोस्ट ग्रेजुएशन संबंधित फील्ड में चाहिए। तो आप लोग दोस्तों अपनी पढ़ाई करते रहिएगा, पढ़ाई में जुड़े रहिए, क्योंकि पिछली भर्तियों के कार्य पूरे हो गए हैं और इसी महीने मई के लास्ट तक चयन बोर्ड में सदस्यों की भी नियुक्ति हो जाएगी। उसके बाद नई भर्ती की प्रक्रिया तेजी से आगे बढ़ेगी। बात कर लेते हैं दोस्तों यहीं पर योग्यता की। कुछ छात्र योग्यता को लेकर कंफ्यूज रहते हैं, तो टीजीटी की जो योग्यता है वो दोस्तों ग्रेजुएशन प्लस बीएड है। संबंधित विषय में आपका स्नातक होना चाहिए जिस विषय से भर्ती आई हुई है, और इसी के साथ साथ आपका बीएड भी होना चाहिए। बीटीसी डीएलएड वगैरह नहीं चलेगा। और पीजीटी के लिए बीएड की ज़रूरत नहीं पड़ती है, यहाँ पर आपका मास्टर्स होना चाहिए, पीजी पोस्ट ग्रेजुएशन संबंधित विषय में, तो आप पीजीटी के लिए आवेदन कर सकते हैं। टीजीटी छियालीस सौ पे ग्रेड की नौकरी है, वहीं पीजीटी अड़तालीस सौ पे ग्रेड की नौकरी है। टीजीटी में सिर्फ एक लिखित परीक्षा होगी, लेकिन पीजीटी में लिखित परीक्षा के साथ इंटरव्यू भी होगा, एक ही एग्जाम इसमें होता है, प्री मेंस वगैरह इसमें नहीं होता है। और शासकीय सहायता प्राप्त जो माध्यमिक विद्यालय हैं वहाँ पर कक्षा नौ और दस में पढ़ाने वाले शिक्षक को टीजीटी यानी ट्रेनिंग ग्रेजुएट टीचर और ग्यारहवीं और बारहवीं में पढ़ाने वाले शिक्षकों को पीजीटी यानी पोस्ट ग्रेजुएट टीचर कहा जाता है। बाकी LT Grade की शिक्षक भर्ती अलग होती है, वो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग कराता है। LT Grade के जो शिक्षक होते हैं वो चयनित होने के बाद राजकीय इंटर कॉलेजों में कक्षा नौ और दस में पढ़ाते हैं और राजकीय इंटर कॉलेजों में कक्षा ग्यारह और बारहवीं में पढ़ाने के लिए अलग से प्रवक्ता की भर्ती लोक सेवा आयोग कराता है। बाकी आपके कोई और भी सवाल हो तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.